हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का और आज के इस वीडियो में आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं स्कूल शिक्षा विभाग से महत्वपूर्ण अपडेट आ चुकी है कि एक जुलाई से स्कूल खोलने की तैयारी हो रही है। दोस्तों, यहाँ पर बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ये जो न्यूज़ है बिल्कुल सही है। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, पहले भी हमारे द्वारा कई वीडियो डाले गए हैं, उसमें जो शत प्रतिशत जो न्यूज़ सही होती है वही हमारे द्वारा डाली जाती है दोस्तों। और मैं बता देता हूँ, एक जुलाई से स्कूल खोलने की तैयारी यहाँ पर चल रही है। पूरा मैं आपको यहाँ पर पढ़कर बताऊँगा। देखिएगा कि मध्य प्रदेश में एक जुलाई से पहली कक्षा से हायर सेकेंडरी तक स्कूल खोलने की तैयारी चल रही है। इसके लिए कोरोना कर्फ्यू का फॉर्मूला अपनाया जा सकता है, यानी जिस ज़िले, शहर या गांव में कोरोना संक्रमण होगा वहां स्कूल बंद रहें और बाकी जगह खोले जाए। ऐसे ही शहर के जिस इलाके में संक्रमण होगा वहां के स्कूल बंद रहें। हालांकि आपदा प्रबंधन समितियों के सुझाव से ही ऐसा हो पाएगा। कोरोना की तीसरी लहर की आशंका को देखते हुए ही अंतिम निर्णय होगा। गौरतलब है कि केजी से हायर सेकेंडरी तक प्रदेश के सरकारी व निजी स्कूलों में डेढ़ करोड़ विद्यार्थी पढ़ते हैं। प्रदेश में डेढ़ साल से स्कूल बंद है, सिर्फ ऑनलाइन पढ़ाई हो रही है। स्कूल शिक्षा विभाग का मानना है कि बच्चों के बौद्धिक और शारीरिक विकास के लिए ये स्थिति ठीक नहीं है, इसलिए स्कूल खोलना जरूरी हो गया है। पर उनकी सुरक्षा पर भी पूरा ध्यान दिया जाना है। कक्षाओं में सुरक्षित शारीरिक दूरी बनाए रखना बड़ी चुनौती है। सरकार देखिएगा, यहाँ पर सरकार इसे देखते हुए विभाग पर विभाग स्तर पर ताबड़तोड़ जो भी निर्णय होगा आपको बता दिया जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर देखिएगा क्या क्या यहाँ पर फार्मूला को सरकार अपना सकती है। मैं बता देता हूँ, कोरोना कर्फ्यू जैसा हो सकता है फार्मूला, जहाँ संक्रमण ज़्यादा वहाँ बंद रखे जाएंगे, बाकी जगह खोले जा सकेंगे। ये तो हो सकता है फार्मूला। तो नौवीं से हायर सेकेंडरी कक्षा, कक्षा के किसी सेक्शन में चालीस विद्यार्थी है तो बीस बच्चे एक दिन स्कूल आएंगे और शेष अगले बीस दिन। ठीक है, छठी से आठवीं तक बच्चों को हफ्ते में एक या दो दिन बुलाया जा सकता है, वे भी सीमित संख्या में। स्कूल की क्षमता का भी ध्यान रखा जाएगा। और पहली से पाँचवीं फिलहाल ऑनलाइन ही पढ़ाया जा सकता है और केजी और नर्सरी बच्चों को फिलहाल नहीं बुलाया जाएगा। यहाँ पर देखिएगा कि एक जुलाई से स्कूल खोलने की कोशिश है, बच्चों की सुरक्षा से कोई समझौता नहीं कर सकते। कोशिश है कि पहले से आठवीं तक हफ्ते में एक या दो दिन ही बुलाएं और नौवीं से बारहवीं तक बच्चों को नियमित ना बुलाएं। तो ये दोस्तों आज की महत्वपूर्ण अपडेट थी। और भी कई प्रकार की है जो मैं आपको बता देता हूँ कि साठ फीसदी अभिभावकों के सुझाव खोले नौवीं से बारहवीं तक के स्कूल। मतलब साठ फीसदी अभिभावक चाहते हैं कि नौवीं से बारहवीं तक के स्कूल खुल जाएँ। मैं बता देता हूं दोस्तों, साठ प्रतिशत पेरेंट्स जो हैं वो चाहते हैं कि नौवीं से लेकर बारहवीं तक के स्कूल जल्दी से जल्द खोल दिए जाए। तो आज की जो महत्वपूर्ण अपडेट है उसमें बताया गया है कि एक जुलाई से आपके नौवीं से बारहवीं तक के स्कूल खोल दिए जाएंगे कुछ शर्तों के साथ। यहाँ पर देखिएगा, पंद्रह दिन में बारह बैठकें, फिर भी नहीं निकला बारहवीं के रिजल्ट का फॉर्मूला। देखिए, माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश के द्वारा अभी तक पंद्रह दिन में बारह बैठक हो चुकी है और उसमें अभी तक ये फाइनल नहीं हो पाया कि किस प्रकार से बारहवीं का रिजल्ट तैयार किया जाए। ये बहुत बड़ी असमंजस की स्थिति बनी हुई है कि जब से एमपी बोर्ड ने कहा है कि हम सीबीएसई की तरह नहीं बनाएंगे रिजल्ट बारहवीं का, तो तब से ये स्थिति बनी हुई है। एमपी में खुलेंगे सर्व सुविधा युक्त स्कूल, बस की सुविधा भी होगी, एक जुलाई से किए जाएंगे तबादले। चलिए आगे और भी देख लेते हैं हम। यहाँ पर बारहवीं के रिजल्ट का रास्ता साफ सीबीएसई ने तो कर ही दिया है, लेकिन अभी तक डिसाइड नहीं हो पाया है एमपी बोर्ड के लिए। देखिए यहाँ पर इकतीस जुलाई को जारी होगा रिजल्ट। असंतुष्ट छात्रों की लिखित परीक्षा के रिजल्ट के बाद ही कॉलेज में हो सकेंगे एडमिशन। बारहवीं बोर्ड के सभी रिजल्ट आने के बाद ही कॉलेजों में एडमिशन शुरू करें। सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि जब बारहवीं का रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद ही कॉलेजों में बच्चों की एडमिशन होगा। स्कूलों में सत्तर हज़ार शिक्षकों की कमी, इधर तीस हज़ार को प्रतिनियुक्ति देकर बनाया बाबू। और भी देख लेते हैं हम। साथ ही आज का वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिएगा। इसी प्रकार की डेली अपडेट को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। देखिएगा यहाँ पर देखिए यहाँ पर माध्यमिक शिक्षा मंडल ने तीन माह में हेल्पलाइन पर आए अस्सी हज़ार कॉल, अधिकतर दसवीं और बारहवीं के विद्यार्थी। जो हेल्पलाइन नंबर जारी किए थे उसमें अस्सी हज़ार कॉल आए हैं, सबसे ज़्यादा दसवीं और बारहवीं के बच्चे थे। जो भी उनके डाउट थे क्लियर उन्होंने किया है। यहाँ पर देख सकते हैं। और भी देखते हैं आगे जो भी अपडेट होगी इसमें।
तीन चरणों में खोले जाएँगे नौ हज़ार दो सौ स्कूल, अंग्रेजी हिंदी में होगी पढ़ाई। तो ये तो सीएम राइज जो स्कूल खोलने की तैयारी चल रही है उसके बारे में है। जनरल प्रमोशन देने के बजाय कर दिया फेल। तो ये भी कई प्रकार की समस्याएँ जब रिजल्ट आएगा उसके बाद में बनी रहेगी। यहाँ पर बारहवीं की मूल्यांकन प्रणाली पर सुप्रीम कोर्ट की मोहर। शिक्षण योजना पर यूट्यूब लाइव के माध्यम से चर्चा। देखिए, यहाँ पर कोविड परिस्थितियों में शिक्षण योजना के विषय पर विभागीय चर्चा करने के लिए स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा बुधवार 23 जून 2021 को दोपहर साढ़े बारह बजे से डेढ़ बजे तक यूट्यूब लाइव कार्यक्रम का प्रसारण किया जाएगा। यूट्यूब लाइव में संचालक राज्य शिक्षा केंद्र धनराजू एस के द्वारा कोविड की परिस्थितियों में आगामी माह में राज्य की शिक्षण अधिगम योजना, शिक्षकों के लिए शिक्षण योजना से संबंधित कार्य और फिट इंडिया मूवमेंट पर मैदानी अधिकारियों और शिक्षकों से चर्चा की जाएगी। तो ये इसके बारे में है। और भी देख लेते हैं यदि होगी कुछ महत्वपूर्ण। स्कूल भवनों के भ्रमण उपरांत अधिग्रहण की कार्रवाई करें। यहाँ पर जो तमाम आज की अपडेट थी उसके बारे में हमने जान लिया है। ये भी एक समस्या बनी है कि निजी स्कूलों में ऑनलाइन पढ़ाई शुरू हो चुकी है, लेकिन सरकारी स्कूल में अभी तक कोई पढ़ाई शुरू नहीं हुई दूरदर्शन के माध्यम से। तो दोस्तों, ये आज की तमाम खबरें थी जिसको हमने जान लिया है। तो आपके स्कूल जो हैं वो एक जुलाई से खोलने की तैयारी चल रही है। जैसे बिल्कुल ऑफिशियल लेटर आएगा आपको अवगत कराया जाएगा। आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन को प्रेस अवश्य करें, जिससे आपको जब भी वीडियो आएगा मिल जाएगा। धन्यवाद आप सभी का।